हरे कृष्णा। तो आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है सुबह का श्रीमद् भागवतम क्लास में। तो आज हम लोग श्रीमद् भागवतम के स्कंद 10 और अध्याय क्रमांक 21 का चर्चा करेंगे। और ये 10वें स्कंद का भाग 2 जो किताब है उसमें है ये 21वां अध्याय, जिस अध्याय में गोपियों के द्वारा भगवान कृष्ण की वेणु गीत की सराहना की गई है, उसकी चर्चा हम लोग इस अध्याय में करेंगे। हाँ, थोड़ा गंभीर अध्याय है और अभी जो भी कृष्ण के लीलाएं आएंगे, भगवान कृष्ण की जो किशोर अवस्था की लीलाएं हैं वो सारे लीलाएं आएंगे। अभी गोपियों का वर्णन है, गोपियों का कृष्ण के प्रति का और कृष्ण की बांसुरी के प्रति का जो उनका प्रेम है उसका वर्णन है इसमें। और इसके बाद वाले अध्याय में आएगा कि गोपियां, गोपियों का वस्त्रों का हरण करने की जो लीला है कृष्ण का, वो आएगा। इन सारे लीलाओं को श्रवण करने से पहले कृष्ण की दिव्य बाल लीलाओं का श्रवण किया जाता है। भक्ति विनोद ठाकुर जी का कहना है कि बाल लीलाओं का श्रवण करने से भक्त के हृदय में जो अनर्थ होते हैं वे अनर्थ नष्ट होते हैं और उसके बाद इन लीलाओं को श्रवण करने की योग्यता को प्राप्त करता है साधक। तो हम लोगों ने कई बार बाल लीलाओं को श्रवण किए हुए हैं, तो इस बार विचार किए थे कि हम लोगों ने इस अध्याय क्रमांक 18 से आगे श्रवण करेंगे। तो ये गोपियों के द्वारा कृष्ण के वेणु गीत का सराहना ये अध्याय क्रमांक 21 में है, तो हम उसको पढ़ते हैं। इस अध्याय में विशेषतः भगवान कृष्ण जब भी अपने बलराम, दाऊजी बलराम और ग्वाल मित्रों के साथ मिलकर गौओं को चराने के लिए वृंदावन के जंगलों में जाते हैं, उस समय वे अपने वेणु में यानी बांसुरी में आ, वो तान आ, जो है वो छेड़ते हैं, बांसुरी को बहुत ही सुंदर तरीके से बजाते हैं और ये आवाज, बांसुरी की जो मधुर ध्वनि है वो गोप गोपियों की कानों तक पहुंचता है। तो गोपियां श्री कृष्ण की इस मधुर दिव्य ध्वनि को श्रवण करके वे आपस में क्या बातें करते हैं वो इस अध्याय में है। कृष्ण की बांसुरी की ध्वनि को सुन के गोपियां आपस में क्या बातें करते हैं वो बात इस अध्याय में बहुत ही सुंदर तरीके से श्रील शुकदेव गोस्वामी वर्णन करते हैं। तो हम लोग एक एक श्लोकों को श्रवण करने के लिए प्रयास करते हैं, है ना, जितना हो सके। श्री शुक उवाच इत्थं शरत् इत्थं शरत् स्वच्छ जलम पद्माकर सुगंधिनाम न्यविशद्वायुनां वातं स गोप गोपालकोच्युतः इत्यं शरद स्वच्छ जलम पदा पद्माकर सुगंधि सुगंधिना न्यविशद वायुनां वातं स गोपाल स गोप गोपालकोच्युतः। सुखदेव गोस्वामी जी कहते हैं कि वृंदावन की जंगलों में स्वच्छ शारदीय जल जलाशयों से पूरित था और स्वच्छ जलाशयों में खिले कमल पुष्पों की सुगंधि सुगंधित वाला वायु, सुशीतल वाला, और अपने गायन तथा ग्वाल सखाओं के साथ अच्युत जना भगवान जंगल में प्रवेश करते हैं। शरद स्वच्छ जलम, हम इससे पहले वर्णन किए हैं या हम लोगों ने सुन पढ़े हैं, इससे पूर्ववर्ती अध्याय में वृंदावन में वर्षा तथा शरद ऋतु का वर्णन हुआ था। तो वर्षा ऋतु में तो सब कुछ मतलब आ, कैसे आ, मिट्टी से भर गया था, चारों तरफ सारे पानी भी मिट्टी मिट्टी हो गया था, है ना, सब कुछ अस्त व्यस्त हो गया था वर्षा के कारण। जैसे ही शरद ऋतु प्रारंभ हुआ, धीरे धीरे से धीरे धीरे से सब कुछ स्वच्छ होने लग गया। जैसे आकाश स्वच्छ हो गया था, है ना, जल स्वच्छ हो गए थे और सारे वृक्ष इत्यादि मतलब वो भी स्वच्छ हो, हो, हो गए थे। तो यहाँ पे सुखदेव गोस्वामी शुरू करते हैं और शरद ऋतु शरद ऋतु में शरद ऋतु में भगवान अपने ग्वाल मित्रों के साथ जब भी वन में प्रवेश करते हैं गायों को चराने के लिए, उस समय पूरा का पूरा जो जलाशय है, नदी और जो भी जलाशय है, कुंड इत्यादि, वो सब कुछ स्वच्छ हो चुका था, पानी एकदम क्रिस्टल क्लियर होने लग गया था। और साथ साथ में जो हवा बह रही थी वो पहले वर्षा के ऋतु वाला हवा में और शरद ऋतु के हवा में बहुत अंतर है। वर्षा ऋतु के हवा में बहुत झंझोर एकदम से आवाज करता हुआ बहता हुआ रहता है, क्योंकि बादल और बिजलियों का गड़गड़ाहट भी रहती है वायु के साथ साथ, हवा के साथ साथ। मगर शरद ऋतु का जो वायु है, जो हवा है, पवन है, वो बड़ा मृदु होता है, हाँ, और शीतल, एकदम से शीतल होता है। और उसमें बड़ा सुंदर सा एरोमा मतलब सुगंध भी आ रहा था, क्योंकि जो सरोवर और जो भी जलाशय हैं उसमें जो कमल फूल खिले हुए हैं और उसके ऊपर से वो हवा बह रही थी, तो इसलिए उसमें बहुत सुंदर सा सुगंध भी आ रहा था। हम्म श्लोक नंबर दो। कुसुमित वनराज सुस्मि भृंग द्विजकुल धृष्ट सरह सरिन्महिभ्रम मधुपतिर्वगाह्य चारयन् गाः सह पशुपाल बल चुकुंच वेणुम। ना कुसुम कुसुमित वनराज कुसुमित वनराजी सुस्मित भृंग। सुखदेव गोस्वामी कहते हैं कि वृंदावन की जो सरोवर हैं, है ना, जिसको तालाब कहते हैं, नदियां हैं, पर्वत हैं, ये सब पुष्पों से, हाँ, वृक्षों पर पुष्प, हाँ, जो है वो भरे हुए हैं। और उस पुष्पों के ऊपर, उन फूलों के ऊपर जो है भौरे मंडरा रहे हैं और पक्षियां भी, हाँ, वो गुंज, गुंज, क्या बोलते हैं उसको, कलरब कर रहे हैं। पक्षियां, पक्षियों की जो चिल्लाना है उसको कलरब कहते हैं। भंवरे मंडरा रहे हैं, पक्षियां जो है कलरब कर रहे हैं। और मधुपति, मधुपतिर, मधुपतिर बगाह्य चारयन गाहा सह पशुपाल बल सुकुज वेणु। तो यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं। वे कहते हैं कि मधुपतिर वगाह चारयन गा, भगवान कृष्ण को यहाँ पर मधुपति कहा गया है। मधुपति शब्द का अर्थ समझते हैं? मधु वसंत ऋतु को कहा जाता है। मधुपति यानी वसंत ऋतु के जो मास्टर हैं या वसंत ऋतु के जो अधिष्ठाता है वो कृष्ण है। तो कृष्ण का एक नाम है मधुपति। तो यहाँ पे मधुपति क्यों कहा गया? क्योंकि जो वर्णन हो रहा है ना, कुसुमित वनराजी सुस्मित भृंग द्विजकुल दृष्ट सरसरी सरिन महिर्ध्रम, ये जो, जो नदियां हैं, जो पुष्करणियां हैं, वृक्ष लताएं हैं, ये सब में फूल खिले हुए हैं। और उन फूल जो खिले हुए हैं उन फूलों के ऊपर मधुमक्खियां भौरे मंडरा रहे हैं और वो गुनगुना रहे हैं। भौरे केवल भौरे ही नहीं गुनगुना रहे हैं, यहाँ तक कि जो जंगल के पक्षियां हैं वे पक्षियां भी आ, वो वहां पर गुनगुना रहे हैं, कलरव कर रहे हैं। तो असलियत में इस प्रकार से नए नए पत्ते आना और विशेष रूप से फूल खिलना और इतना सुहावना वातावरण, ये वसंत ऋतु का द्योतक है। वसंत ऋतु का आगमन का ये असलियत में संकेत है। परंतु ये तो शरद ऋतु है। तो सुखदेव जी कहना चाहते हैं कि शरद ऋतु में वसंत का एंट्री हो रहा हो, इसलिए मधुपति कृष्ण को इसलिए कहा है क्योंकि जंगल में तो शरद ऋतु है, क्योंकि मधुपति ये वसंत ऋतु जो है ना वो एंटर हो रहा है वृंदावन, वृंदावन के जंगलों में, इसलिए पूरा का पूरा वातावरण जो है वसंत ऋतु के जैसा हाँ, होने लग गया है। ये ये वो कहना चाहते हैं। आ, कौन? सुखदेव गोस्वामी जी। तद्ब्रज स्त्रियः आश्रित्य वेणुगीतं स्मरोदयं काश्चित् परोक्ष कृष्णस्य स्वसखीभ्योन्वर्णयन्।
तद ब्रजस्त्रिय आश्रित्य। तब क्या हुआ? जब कृष्ण इस प्रकार के शरद ऋतु के वातावरण में वो वृंदावन के जंगल में अपने भाई और ग्वाल मित्रों के साथ गायों को चराने के लिए उनके पीछे पीछे वो प्रवेश करते हैं, तो उस समय वे अपने बांसुरी को बजाते हैं। सह पशुपाल बल चकुज वेणुम, ग्वाल बाल तथा बलराम जी के साथ उन्होंने क्या किए? वेणु बजाए, बांसुरी बजाए, वो बांसुरी को बजाते हैं। तो जो कृष्ण की बांसुरी है, तो जब ब्रज, ब्रज के जो तरुणी स्त्रियां हैं, आ, आ, जो गोपियां हैं, वो कृष्ण की वंशी की गीत को सुना। तद ब्रज स्त्रिय आश्रित्य वेणु गीत स्मरोदयम, जब उन्होंने भगवान कृष्ण की वेणु गीत को सुना, क्वचित परोक्ष कृष्णस्य स्वसखिभ्यो अनुवर्णयन, तो कृष्ण के बांसुरी के शब्द को सुन के कृष्ण के बारे में परोक्ष रूप से बात करने लगे। क्वचित परोक्ष कृष्णस्य, कृष्णस्य कृष्ण के बारे में परोक्ष भाव से स्वसखिन अपने सखी के साथ, हम मान लो दो चार लोग बैठे हैं, है ना, और अचानक कहीं से कोई आवाज आ रही है। हम्म, अगर भौतिक धरातल पर एक उदाहरण बताता हूं, हालांकि यह उदाहरण यहाँ पे भाव को खराब करता है। जैसे कि मान लीजिए कि कोई स्त्रियां बैठे हुए हैं, दो चार स्त्रियां हैं, और अचानक किसी के वहां पे झगड़े का आवाज आ रहा है पति पत्नी का, तो जैसे इनके कान में पड़ेगा ये लोग आपस में बातें करने लगेंगे, उनके बारे में शुरू हो जाएगा। एक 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 स्त्री कुछ बोलेगी, दूसरी स्त्री उनके बारे में कुछ बोलेगी, तीसरी स्त्री कुछ बोलेगी। तो यहाँ पर दिव्य स्तर पर ये स्थिति है कि कृष्ण बांसुरी बजा रहे हैं कहां पर? जंगल में। और ये बांसुरी की ध्वनि ये ब्रज में, गांव में, अपने अपने घरों में कामकाज करते समय या तो आपस में मिलते समय या पानी लाते समय, इस प्रकार की स्थितियों में गोपियों के कानों तक ये आवाज आई हुई है। तो गोपियां उस कृष्ण की बांसुरी की ध्वनि जैसे ही उनको सुनाई पड़ा, वे आपस में बातें करने लगे। कृष्णस्य स्वसखीभ्यो अनुवर्णयन, हाँ, स्वसखीभ्यः अन्ववर्णयन, वो आपस में बातें करने लगे अपने सखियों के साथ। स्वसखिष्य मतलब अपने सखी के साथ, अपने फ्रेंड के साथ वो बातें करने लगे।
क्या बातें करने लगे? तद्वर्णयितुम आरब्धा स्मरयत स्मरन्त्य कृष्ण चेष्टितम नासकन स्मर बेगन विक्षिप्त मनसो नृप। तो ऐसा है कि जैसे ही इन सखियों को, जैसे ही इन गोपियों को कृष्ण की बांसुरी की ध्वनि इनके कानों तक पहुंचा और ये लोग आपस में जब कृष्ण के बारे में बातें करना शुरू किए, तद वर्णयितुम आरब्धा, जब शुरू किए उन्होंने बात करना, तब स्मरत्य कृष्ण चेष्टितम, उन्होंने कृष्ण की सभी लीलाओं के बारे में स्मरण करने लगे। क्योंकि जैसे ही हमें किसी की आवाज आता है तो हमें उनकी लीलाएं, उनकी सारे बातें स्मरण होता है। परम पूज्य गुरु महाराज जी वे दिव्य नित्य लीला में प्रविष्ट होने के उपरांत मैं आज तक गुरु महाराज जी के प्रवचनों को सुन नहीं पाता हूँ, क्योंकि गुरु महाराज जी के प्रवचन या तो कीर्तन में लगाने के लिए कई बार प्रयास करता हूँ, मगर जैसे ही वो आवाज मैं सुनता हूँ फिर मैं सह नहीं पाता हूँ वो आवाज को। मुझे वो सारे बातें स्मरण होते हैं जिस जब जब मैंने परम पूज्य गुरु महाराज जी के सेवा में गया हूँ, वो कितना करुण है, वो कितने दयालु हैं। अंत में जब भी उनकी सेवाओं में मैं जब लास्ट सेवा मैंने जो भी दिल्ली में था, वे प्रसाद पा रहे थे और प्रसाद पाते समय वो एकदम से एक मुड़ के मैं उनके पीछे, क्योंकि मैं सर्व कर रहा था प्रसाद लंच, और सर्व करते समय सभी आइटम दे के मैं पीछे घुटनों पर बैठा हुआ हूँ, तो उन्होंने ऐसे देखे साइड में और देख के फिर अपने खाते हुए एक निवाला वो मेरे और हाथ बढ़ाकर ऐसे देखे और मैं तुरंत जो है जाकर हाथ को पताया और महाराज जी ने मेरे हाथ में वो अपने निवाला जो वो पा रहे थे वो मेरे हाथ में उन्होंने दिया। तो जैसे ही गुरु महाराज जी के प्रवचनों को या उनके आवाज को, कीर्तनों को सुनता हूँ, ये सारे लीलाएं स्मरण हो जाते हैं, तो सहन नहीं होता है इस बातों को। इसलिए मैं कई बार मैं अभी तक मतलब मतलब गुरु महाराज के प्रवचनों को दोबारा सुनने के लिए ये नहीं कर पाया, बार बार ट्राई करता हूँ तो ऐसे भाव आता है। तो जब भी हम कोई आवाज सुनते हैं तो उनके बारे में क्या होता है, वो स्मरण आता है। तो तद वर्णयितुम आरब्धा स्मरन्त्य कृष्ण चेष्टितम, न कृष्ण चेष्टितम, कृष्ण के उन दिव्य लीलाओं के बारे में। चेष्टितम शब्द का अर्थ होता है कृष्ण ने जिन चेष्टाओं को किया, जिन कार्यों को किया, उन कार्यों के बारे में हाँ, जो है वो स्मरण करने लगे। तो स्मरण करने से क्या हुआ गोपियों को, ना नासकन स्मरवेगन विक्षिप्त मनसा नृप, ऐसे लागा, ऐसा मानो कि कामदेव ने उनके ऊपर प्रहार किया और वो विचलित हो गए और कुछ बोल नहीं पाए, क्योंकि कृष्ण के स्मरण मात्र से गोपियों के हृदय में कृष्ण के प्रति का प्रेम इस प्रकार से भर आया, मानो कि कामदेव ने अपने फूलों के बाण के द्वारा इन लोगों को विक्षुब्ध किया है और वो इतने दग्धीभूत हुए कृष्ण प्रेम में कि वे आपस में बातें नहीं कर पाए, वे बोल नहीं पा रहे थे। वो इतना कृष्ण के स्मरण जो है उनको सताने लगा। जब भी कोई व्यक्ति जिनको प्रेम किया जाता है तो वे अगर उपस्थित नहीं हैं और उनके बारे में स्मरण और उनके कार्य याद आते हैं तो व्यक्ति के गला बंद हो जाता है, हाँ, गला गदगद हो जाता है, आंखें आंखों में आंसू भर जाता है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं उनके विरह में। फिर कै, फिर आगे कृष्ण का वर्णन हो रहा है यहाँ पर शुकदेव गोस्वामी। ये जो पांच नंबर श्लोक है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट श्लोक है, इसको स्मरण रख कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। बड़ा फेमस श्लोक है और अच्छा श्लोक है। वरहा पीडम नटवर वपुः कर्णयोः कर्णिकारं बिभ्रद्वासः कनककपिशं वैजयन्तीं च मालां रन्ध्रान् वेणोरधरसुधया पूरयन् गोपवृन्दैर् बृन्दारण्यं स्वत स्वपदस्मरणं प्राविशत् गीतकीर्तिः। वरहा पीडं नटवर वपुः कर्णयोर्कर्णिकारं बिभ्रद्वासः कनककपिशं वैजयन्तीं च मालां रन्ध्रान् वेणोर् अधरसुधया पूरयन् गोपवृन्दैर् बृन्दारण्यं स्वपदस्मरणं स्वपदरमणं प्रविशत गीत कीर्ति। बहुत सुंदर श्लोक है। शुकदेव गोस्वामी यहाँ पे भगवान कृष्ण की सुंदरता को वर्णन करते हैं, कहते हैं न वो कृष्ण कैसे हैं जिनकी स्मरण गोपियां कर रहे थे, न वरहा पीड़म, उन्होंने अपने माथे पर वरहा पीड़म मतलब मोर पंख को लगाते हैं, वराहा मतलब मोर, मोर पंख को लगाते हैं। और नटवर बपू, उनकी शरीर किस प्रकार से, एक नटवर मान लीजिए एक नाटक का हीरो वो जैसे सजता है ना, हाँ, नाटक का कोई नायक अगर उसको स्टेज पे आना है तो अपने आप को कैसे सज धज के आता है, तो इस प्रकार से नटवर बपु हो, कर्णयो कर्णिकारम, और कैसे सजे हुए हैं? उनके कान में एक कन्यारी का फूल है। कभी कभी कर, कर कर्णयो मतलब दोनों कानों को सूचित करता है। विश्वनाथ जी कहते हैं कि कभी कभी ये दोनों कानों में फूल लगाते हैं और कभी कभी स्टाइल मारने के लिए एक ही कान में फूल लगा के आते हैं, है ना, ऐसा। बिभ्रत वासः कनक कपिसम वैजयंतीम च मालाम। और बिभ्रत वासः कनक कपिसम, और उन्होंने जो वस्त्र पहनते हैं, उन्होंने जो कपड़े पहने हैं, पीताम्बर, जो कनक, कनक मतलब सोना, वो बिभ्रत का अर्थ होता है झलमलाता है एकदम से, हाँ, झलमल करता है। आप आप कभी कभी कोई चमकीले वस्तु को देखते हैं, कभी रिफ्लेक्शन जिसको कहते हैं, रिफ्लेक्शन, वो आंखों को कैसे झलसा देता है ना। तो कृष्ण जिस वस्त्र को पहने हुए हैं वो पीताम्बर है, वो पिघले हुए सोने की जैसा, तो वो बिभ्रति मतलब चमक रहा है एकदम से। हम्म सोने के रंग का, वो भी पिघला हुआ सोना, पिघला हुआ सोना का एक्सपीरियंस जो है ना सोनियों को होगा। वो जब भी सोने को कुछ काम करने के लिए उसको पिघला जाता है ना, ऐसा आग को ये करके, तो वो आप देखेंगे एकदम से झलझल झलझल करेगा एकदम। हाँ, वो सोना नॉर्मली सभी लोग पिघला हुआ सोना नहीं देखते, मगर ये मैंने देखा हूँ, वो मतलब एकदम से झलमल करेगा। उसके कलर के जैसा कोई कलर लाया नहीं जा सकता एक्चुअली। पिघला हुआ सोने के कलर वो ऐसे नॉर्मली आएगा नहीं कहीं पे। गोल्डन कलर ला सकते हैं पे, मतलब किसी में, मगर पिघला हुआ सोने का जो कलर है वो एक्चुअली आएगा नहीं, वो जिस प्रकार से हाँ मतलब झलमलाता है। बिभ्रत वासः कनक कपिसम, तो वैजयंतीम च माला, और उन्होंने गले में क्या पहने हुए हैं, उनके गले से लेकर चरणों तक एकदम से वो एक माला, सुंदर सुशोभित माला को पहनते हैं, और माला को वैजयंती, वैजयंती माला कहते हैं। वैजयंती कोई एक फूल का नाम नहीं है। कई बार भ्रमित होते हैं भक्त कि वैजयंती फूल की माला पहने, नहीं, वैजयंती करके कोई एक फूल नहीं है जिसकी माला भगवान पहनते हैं। ये जंगल की पांच प्रकार के फूलों से जो माला बनाई जाती है उसको वैजयंती माला कहते हैं। पांच अलग अलग प्रकार के सुगंधित फूलों से जो माला भगवान कृष्ण के लिए बनाते हैं उसको वैजयंती माला कहते हैं। तो कोई एक वैजयंती करके कोई वृक्ष या कोई फूल होता नहीं है। तो वैजयंतीम च माला रंधान वेणोर अधर सुधया पूरयन गोप वृंदैर। और आगे क्या कर रहे हैं, मोर पंख को पहने हुए हैं, अपने कानों में कनियरी का फूल लगाए हुए हैं और पीतांबर पहने हुए हैं, वैजयंती माला पहने हुए हैं। आप इन सारे बातों को स्मरण कर सकते हैं अपने आंखों को बंद करके। श्री गोपियों ने इस प्रकार से श्री कृष्ण के स्वरूप को स्मरण कर रहे हैं। जैसे ही उनके बांसुरी की ध्वनि इनके कानों तक आया गोपियों के, तो गोपियां इस प्रकार से स्मरण करने लगे।
रंधान वेणुर अधर सुदया पूरयन गोप वृंदेर। रंधान वेणु, वे अपने बांसुरी बजा रहे हैं और विशेष रूप से बांसुरी के जो रंध्र है जिसमें फूक मारने से वे ध्वनि उत्पन्न करता है। रंधान वेणुर अधर सुदया पूरयन, वो अपने अधर अपने होंठों पे उस रंध्र को लगाए हुए हैं। अपने होंठों में उस बांस के लकड़ी से बना हुआ बांसुरी को अपने होंठों से लगाए हुए हैं, उस रंध्र को लगाए हुए हैं और उसमें और क्या कह रहे हैं, सुधया। सुधया शब्द का अर्थ होता है अमृत। तो वो अधरामृत, श्री कृष्ण के अधरामृत को प्राप्त कौन कर रहा है? बांसुरी कर रहा है। तो उस बांसुरी को अपने अधरों में लगाए हुए हैं कृष्ण, और उसमें वो क्या कर रहे हैं? वो पूरयन, वो फूक रहे हैं। वृंदारण्य स्वपद स्वपद रमण प्रविशत गीत कीर्ति ही। और वो क्या कर रहे हैं? वृंदावन के जंगल में प्रवेश करके वो रमण कर रहे हैं और रमण करके पूरा वृंदावन को भी सुशोभित कर रहे हैं। किस प्रकार से? अपने चरण चिन्हों से। अपने चरण चिन्हों से वृंदावन के जंगल को क्या कर रहे हैं? वे सुशोभित कर रहे हैं। तो कितना सुंदर श्लोक है। वरहा पीड़म नटवर बपुः कर्णयो कर्णिकारम बिभ्रत वासः कनक कपिसम वैजयंतीं च मालां रन्धान वेणुर अधर सुदया पूरयन गोप वृंदेर वृंदारण्यम स्वपद समर स्मरणम स्वपद रमणम प्रविशत गीत कीर्ति। और उतना ही नहीं, और वो ग्वाल बालों ने, और जो ग्वाल बाल है, जो मित्र हैं, वे लोग इनके गुणगान कर रहे हैं कृष्ण का। प्रविशत गीत कीर्ति ही, वो ग्वाल बालों ने इनके गुणगान कर रहे हैं कृष्ण के, उनके साथ में चलते चलते। छह नंबर श्लोक। इति वेणुरवं राजन सर्वभूत मनोहरम श्रुत्वा व्रजस्त्रियः सर्वा वर्णयन्तो धीरे धीरे। इति वेणुरव राजन सर्वभूत मनोहरम, इस प्रकार से सर्वभूत मनोहरम, सर्वभूत मतलब सभी जीवात्माओं को मन को हरने वाला, सभी जीवात्माओं के मन को हरने वाला वेणुरव, वेणुरव मतलब बांसुरी की ध्वनि, सर्वभूत मनोहरम वेणुरव राजन, हे राजन, हे परीक्षित जी ना, सभी जीवों के मन को, ये ये वेणुरव, ये वेणु की ध्वनि केवल गोपियों का ही मन को हरण करता था, ऐसा नहीं है भक्तों।
ये सभी जीवात्माओं के मन को हरण कर लेता है। सर्व भूत मनोहरम, भूत मतलब जीवात्मा है, सर्वभूत मनो, मनोहरम। हम आगे जाके देखेंगे कि किस प्रकार से ये श्लोक साबित होता है कि ये भगवान कृष्ण की ये बांसुरी ध्वनि, ये गोपियां, देवताएं, ये इस गायें, मोर, पंक्षियां, पशु, वृक्षलताएं, यहां तक कि नदियों तक को आकर्षित करता है। आगे इसी इसी अध्याय में हम लोग देखेंगे नदी तक का आकर्षित करता है भगवान कृष्ण के बांसुरी की ध्वनि। तो क्या कह रहे हैं, इति वेणुरवम राजन सर्वभूत मनोहरम श्रुत्वा ब्रजस्त्रियः सर्वा वर्णयन्तो धीरे धीरे। तो वो जैसे ही इस आवाज को सुने, पहले वाले श्लोक में तो बताया गया था, चौथे श्लोक में, इस आवाज को सुनने मात्र से उनको ऐसा लगा कि मानो कामदेव ने फूलों का बाण इनके ऊपर मारा हो। वो एकदम से दग्धीभूत होने लगे कृष्ण के प्रेम में। और अभी क्या कर रहे हैं ये ब्रज की स्त्रियां, इस ध्वनि जो सभी जीवों को आकर्षित करने वाले ध्वनि है, इसको सुन के वो एक दूसरे को आलिंगन करने लगे प्रेम से। वहां पर कृष्ण तो थे नहीं, कृष्ण तो गए हुए वन में अपने ग्वाल मित्रों के साथ क्या करने के लिए, गायों को चराने के लिए। तो गोपियों ने क्या किया, वे एक दूसरे को आलिंगन करने लगे, एक दूसरे को आलिंगन करने लगे। इति शब्द, इति शब्द मतलब उन लोगों ने सुन के, भगवान के बांसुरी की ध्वनि को सुन के। अब गोपियां एक दूसरे को केवल आलिंगन नहीं किए, वे आपस में बातें भी कर रहे थे। हाँ, ये वे आपस में बातें कर रहे थे। क्या बातें कर रहे हैं आपस में, देखो। श्री गोप्यौचुः अक्षण्वतं फलमिदं न परं विदामः सख्यः पशून्नुविशे नुविवेश यतोर्वर्यसैः वक्रं ब्रजेश सुतयोर् नवेणुजुष्टं यैर्वा निपित्तम निपित्तमनुरक्त कटाक्ष मोक्षाम। न गोपियां कह रहे हैं, अक्षुण्यताम फलमिदम न परम विदामः सख्यः पशुन अनुविशेष यतोर्वयस्यैः वक्रम ब्रजेश सुतयोर अनुवेणुजुष्ठम योर्वा निपत्तम अनुरक्त कटाक्ष मोक्षाम। न क्या कह रहे हैं गोपियां, एक मिनट आप, एक मिनट।
हम्म तो सखिया कह रहे हैं अनक्षता अक्षणताम फलमिदम। ना सखिया कह रहे हैं इससे बढ़कर क्या फल हो सकता है। अक्षणताम फलमिदम नवरम विदामह। अरे सखी, मैं तो ये सोच रही हूं इनका दर्शन करने के अलावा और बढ़कर क्या हो सकता है इस संसार में। इनकी दर्शन करने के अलावा और बढ़कर इस संसार में क्या फल हो सकता है, बताओ जरा। सख्यः पशुन अनुविशेष तयो तयोर्वयस्यैः, किसको दर्शन करके सखियां किसका गुणगान कर रहे हैं? क्योंकि कृष्ण अभी अपने मित्रों के साथ गायों के पीछे पीछे गाय चारण करने के लिए, गो चारण करने के लिए जा रहे हैं। सखियों का मानना है, उसमें से एक सखी का ये मानना है, सखी बताओ जरा, ये जो कृष्ण अपने गायों को चराने के लिए प्रतिदिन जाते हैं, गायों के पीछे पीछे अपने ग्वाल मित्रों के साथ में, और साथ साथ में उनका ब्रजेश तन, ब्रजेश सुतयो, ब्रजेश सुतय ब्रज ईश नंद, और उनका सुतय मतलब उनके दोनों लड़के, मतलब नंद महाराज के जो दो लड़के हैं, ये गायों के पीछे पीछे अपने दोस्तों के साथ जो जाते हैं, उनको इस दृश्य को देखने के अलावा संसार में इससे बढ़कर कोई फल है क्या? इससे इस संसार में बढ़कर, इससे बढ़कर और कोई आनंद या सुख और कोई फल है? ऐसे सखियां आपस में पूछताछ कर रहे हैं, आपस में बातें कर रहे हैं। इस संसार में सबसे बड़ा वर, सबसे बड़ा सुख, सबसे बड़ा फल अगर कोई चीज है तो वो श्री कृष्ण का दर्शन है। और वो भी गोपियों के लिए, वो कृष्ण का प्रतिदिन ग-, गा-, गाय चराने के लिए। उस समय वो वृंदावन कैसा दिखता होगा, उस समय श्री कृष्ण किस प्रकार से अपने गायों को लेकर निकलते होंगे। क्या सारे गाय कृष्ण लेके जाते थे या नंद बाबा भी कुछ लेकर जाते थे? गायों के पीछे पीछे यशोदा मैया और रोहिणी मिलकर कृष्ण को कैसे संवारते थे, और बलराम जी कभी-कभी मदद करते थे कृष्ण को संवारने में। और फिर उधर बाहर से, घर के बाहर से बच्चे चिल्लाते थे, कान्हा जल्दी आ, लेट हो रहा है, गाय, सारे गाय छूट चुके हैं।
और वो दौड़ दौड़ कर निकलते हैं घर से दोस्तों के लिए। बांसुरी साथ में होना जरूरी रहता है, भले वो टिफिन भूल जाए नाश्ता करने के लिए, लंच करने के लिए। और आगे आगे कुछ ग्वाले, और फिर उनके पीछे पीछे गाय, और गायों के पीछे पीछे फिर से कुछ ग्वाले, और उसके बाद जो है ना कृष्ण बलराम, और हमारे ये हीरो जानबूझ के पीछे रुक जाता है और धीरे धीरे चलता है। और वो धीरे धीरे भी कैसे चलता है, वो अपने बांसुरी को बजाते हुए। और केवल बांसुरी नहीं बजाता है, वक्रम वजेश सुतयः। वक्रम शब्द का अर्थ होता है आ, उनका दृष्टि। वक्रम वजेश सुतयोर अनुवेण जुष्ठम, आ, उन उन नंद महाराज के दोनों लड़कों का आ, जो दर्शन करना इस प्रकार से। योर्भ्या ये व्याह नि, नि, निपितम अनुरक्त कटाक्ष मोक्षम। महाराज बलराम दर्शन मान लीजिए कोई सख, कोई सखी है, कोई सखी बोल रही है, विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं, अरे हम कैसे देख सकते हैं उनको, हमको तो बहुत शर्म आता है। आ, वो जब भी गायों को गायों को लेकर जाते हैं, और हम तो जानते हैं, हमारा तो बहुत मन होता है उनको देखने के लिए, मगर अरे सखी हम कैसे देखें, मैं तो बहुत शर्मीली हूँ, मुझे तो बहुत शर्म आता है उनको देखने के लिए। तो दूसरी सखी कहती है, तो जब वह अपने बांसुरी को होंठों पे लगाकर मुड़कर तिरछी नजर से तुम्हें देखेंगे ना, जब तुम्हारे आंखें उसके आंखों के साथ जब भी मिल जाते हैं, तभी तुम सारा सुध बुध खो दोगी और तुम्हारा सारे शर्म धर्म चला जाएगा और केवल देखती रह जाओगी उसको, उस हाँ यस नंद के लड़के को केवल देखती रह जाओगी। इस प्रकार से गोपियां आपस में बातें कर रहे हैं। <clears throat> <laughs> अक्षताम फलमिदम, इस शब्द को विश्वनाथ चक्रवर्ती बड़ा सुंदर तरीके से समझाते हैं। अक्षताम फलमिदम को, अक्षताम फलमिदम का अर्थ होता है न परम विदामह, न कृष्ण को उनके गाय चराने के समय, जाते समय को उनको देखना, बांसुरी बजाते हुए देखना, इससे बढ़कर और फल क्या हो सकता है, इससे बढ़कर और सुख क्या हो सकता है। केवल हमारे लिए नहीं, वो ये कह के सभी के लिए बोले। देखो एक्चुअली गोपियां बातें कर रहे हैं, तो इसमें से गोपियां कुछ विवाहिता भी है, तो वे गोपियां ये डर रहे थे कि इस प्रकार से दूसरे लड़का, जो नंद के लड़के के बारे में जब हम बातें करेंगे तो हमारे सास और ननंद क्या बोलेंगे, वो निंदा कर सकते हैं, वो डांट सकते हैं, वो अस्वीकार कर सकते हैं। तो उन्होंने ऐसी बातें कर रहे हैं गोपियां कि कॉमन फॉर ऑल, कृष्ण को दर्शन करना ये सभी के लिए हितकारी है। वे कह रहे हैं अक्षणताम फलमिदम न परम विदामह, उनका दर्शन करना सबके लिए, इससे बढ़कर और कुछ है ही, होना ही नहीं चाहिए। मतलब ये बात अगर उनके गोपियों के मतलब अन्य रिलेटिव्स अगर सुनते भी है तो उनको ये लगेगा अच्छा मतलब सबको दर्शन करना है, अगर सबको दर्शन करना हितकारी है तो फिर हम भी दर्शन कर सकते हैं ना, ये तो समझने वाली बात है। गोपियां उसको ये भाव व्यक्त कर रहे हैं, मतलब उनके शब्दों के पीछे का ये अर्थ है। विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं, वो कह रहे हैं कि अरे कृष्ण को देखना इतना आनंद और इतना सुखद है तो सभी को ना देखना चाहिए। अगर सबको देखना है तो फिर भला हम क्यों नहीं देखेंगे? क्योंकि साधारणतः गोपियों को श्री कृष्ण को देखना, हाँ, तो विशेष रूप से जो विवाहिता गोपियां इत्यादि हैं, निश्चित रूप से घर वाले मतलब फटकारेंगे। तो ये उनका मतलब अर्थ है उसके पीछे का। अच्छा, केवल मनुष्यों को ही नहीं, यहां तक कि वृंदावन के वृक्ष, लताएं, पशु पक्षियों के लिए भी ये हितकारी हैं। अगर भला सबके लिए हितकारी है उनका दर्शन करना, तो फिर हम गोपियां क्यों नहीं दर्शन कर सकते हैं कृष्ण का? तो वो अपने आप में चर्चा कर रहे हैं, इस प्रकार से तर्क दे रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट श्लोक आठ नंबर।
च्युत च्युत प्रबाल बरहस्तब कोतपाल तब कोतपालब्ज मालानुपुक्त परिधान विचित्र वेशो मध्ये विरेजतुरलं पशुपाल गोष्ठ्यां रंगे यथा नटवरो क्वच गायमानो। च्युत प्रबाल वर च्युत प्रबाल बरहस्तव कोतपालब्ज पलाब्ज मालानुपृक्त परिधान विचित्र वेशो मध्ये विरेजतुरलं पशुपाल गोष्ठ्यां रंगे यथा नटवरो क्वच गायमानो। तो यहाँ पे गोपियां कह रहे हैं, ये सब अलग अलग गोपियां आपस में बातें कर रहे हैं, एक एक गोपी अपना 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 बात व्यक्त कर रही है। च्युत प्रबाल, अब इस श्लोक में एक गोपी कृष्ण की वर्णन कर रही है, वो क्या क्या पहनते हैं, किस प्रकार से वो सजते हैं जब जंगल में चलते। देखो, एक तो मैया ने कान्हा को सजाई हुई रहती है, माँ यशोदा ने कृष्ण को माँ सजा के ही छोड़ती है। तो माँ सजा के छोड़ने के बाद वो जंगल में जाके फिर से अपना वेश बदल डालते हैं, है? वो जंगल में जाके फिर से अपना वेश बदल देते हैं। च्युत प्रबाल वो क्या पहनते हैं ना, वो आम का जो पत्ते हैं, विशेष रूप से नए नए पत्ते। आपने देखा आम के वृक्ष देखा किसी ने? हाँ, उसके जो अभी अभी पत्ते उगे हुए रहते हैं ना, नया पत्ते एकदम से आ, आ, बड़ा ट्रांसपेरेंट लगते हैं, कभी कभी दिखते हैं ना, एकदम से कोमल रहते हैं, उसको प्रबाल, च्युत प्रबाल कहते हैं। आम के जो पत्ते हैं वो। वरह स्तवक यानी मोर के पंख, वराहा पीड़म में पहले ही बोला हूं है ना, मोर के स्तवक मतलब मोर पंख, स्तवक शब्द का अर्थ होता है गुच्छा, उत्पल मतलब विभिन्न रंग के फूल, और अब्जमाला कुमुद यानी इसकी कमल फूलों की माला, अनुपुक्त वो धारण करते हैं। क्या धारण करते हैं? पत्ते और फूलों की माला को धारण करते हैं कृष्ण। पत्ते और फूलों की माला को कृष्ण धारण करते हैं। परिधान विचित्र वेश हो, अच्छा ये सब पहन के वो विचित्र रंग का वेश धारण करते हैं। वो माँ ने कुछ सजाया, वो उधर जाके कुछ और पहनते रहते हैं और अद्भुत सा वेश धारण करते हैं। मध्य विरजतु अलम पशुपाल गोष्ठ्याम रंगे यथा नटवरो कवच गायमानो। और मध्य विरजतो तुरलम ना, वो क्या करते हैं, इस प्रकार से अपने आप को अद्भुत तरीके से सजाते हैं और अद्भुत तरीके से सजा के वो जितने ग्वाल मित्र हैं ना, और ग्वाल वालों के बीच में जाके बैठते हैं।
ये कोने में नहीं बैठते हैं। हमेशा जब कभी भी बैठना हो, जब कभी भी खाना हो, है ना, वो लंच बॉक्स लेके गए हुए रहते हैं ना, अगर उसको खाना हो और बैठना हो तो बीच में बैठेंगे ये हाँ, हमारे कृष्ण, और उनके चारों तरफ उनके ग्वाल मित्र जो है ना घेर के बैठेंगे। ये वर्णन बहुत बार आता है। आप ब्रह्म विमोहन लीला में भी देखेंगे, ब्रह्मा जी जब भी देखते हैं इनको, ऐसा लग रहा था कि कमल फूल के जैसा ये सब बच्चे लोग बैठे हैं, बीच में कृष्ण है और उनके चारों तरफ सहस्र पंखुड़ियों से कमल फूल खिला हुआ हो बच्चों का, ऐसा ब्रह्मा जी दर्शन करते हैं कृष्ण का। तो हमेशा ऐसा होता था कि बीच में बैठते थे और गोपियां, उसमें से गोपी कह रही है, अरे सखी पता है तुझे कि ये जो है वो आम के पत्तों को और अलग-अलग फूलों को, कमल फूलों की माला को वो पहनता रहता है, और ये सब पहन के बड़े सुंदर तरीके से, विचित्र तरीके से वो अपने आप को सजाता है, क्योंकि महा ये स्टाइलिश है, हा? इसको मतलब स्टाइल मारने में, सजने में बड़ा मतलब इनको ये आता है। तो मध्य विरजित तुरलम पशुपालक गोष्ठ्यम, पशुपालक गोष्ठ्यम मतलब पशुपालक गोष्ठिया, गोष्ठिया मतलब ग्रुप, पशुपालक मतलब मतलब पशुओं को पालन करने मतलब गोप लोग ना, जितने भी ग्वाले हैं उन ग्वाल बच्चों, ग्वाल बच्चों के बीच में जाके बैठते हैं। रंगे यथा नटबरो क्वच गायमानो, रंगे यथा नटबरो, कैसे लगता है ना, ऐसा लगता है कि बस स्टेज पर सज धज के एक नाटक करने के लिए जब नटवर, हाँ, मतलब एक नट, नट मतलब जो भेष पड़ने वाला, नाटक करने वाला व्यक्ति जब ये मंच पे आता है ना सज धज के, हम्म, तो वो कैसा लगता है, सबके बीच में आता है, उसी प्रकार से ये लगते हैं एकदम से सज धज के पूरे गोपों के बीच में बैठते हैं। और तो कभी-कभी क्या करते हैं, नाचते भी हैं और गाते भी हैं। कभी-कभी ये नाचते भी हैं और ये गाते भी हैं, इस प्रकार से आ, कह रहे हैं। एक, एक गोपी इस प्रकार से कह रही है। भगवान का एक नाम है रंगनाथ। ये रंगनाथ मतलब ये रंगनाथ शब्द ही सूचित करता है कि ये रंग मतलब विशेष रूप से आ, अपने आप को सजाने में बहुत रुचि रखते हैं, अपने आप को सजने में सजाने में बहुत रुचि रखते हैं। आ, एक श्री, एक श्री विग्रह है यहाँ पर तमिलनाडु में, श्री रंगनाथ जी करके, वे भी विभिन्न तरीके से सजते हैं और बिना सजे बाहर निकलते नहीं है ऐसा। हालांकि वहां पर तो ऐश्वर्य भाव से सजाया जाता है, मगर यहाँ पर हमारा आ, जो भाव है वो माधुर्य रस का यहाँ पर चर्चा चल रहा है। ब्रजेंद्र नंदन श्री कृष्ण चंद्र का, जो जंगल में जंगल के फूलों से, जंगल की पत्तियों से अपने आप को सजाते हैं, गोप बालकों के पीछे बीच में बैठते हैं और वो बैठ, बैठ के क्या करते हैं, कभी-कभी वो गाते भी हैं।
एक गोपी कह रही है, एक गोपी क्या कह रही है मालूम है? हाँ वो तो सच है कि वो तो बहुत सुंदर सजते हैं, तुमने तो सही बोला। और गो-, ग्वाल मित्रों के बीच में वो कभी-कभी नाचते हैं गाते हैं, मगर क्या करें, हम उनको कैसे देख सकते हैं? हम थोड़े ना इतना दूर जंगल में जाके देख सकते हैं, घर द्वार छोड़ के, इन लोग को सब छोड़ के। तो दूसरी सखी तुरंत बोलती है, क्यों नहीं जा सकते? पक्का जा सकते, बिल्कुल जा सकते हैं, क्यों नहीं जा सकते हैं? अरे पर कैसे, पर कैसे जाएंगे और कैसे देखेंगे, शर्म नहीं आएगा क्या इन लोगों के बीच में, सारे ग्वालों के बीच में? चल हट। अरे हम चले जाएंगे, जाके वो जो झाड़ियां होता है ना, उन झाड़ियों के बीच में से, हाँ, वो, वो पत्तों के बीच में से हम छुपके से उनको देखेंगे, उनके दृश्य को, उन ग्वाल मित्रों को और उनके नृत्य को और उनके सजने को। तो इस प्रकार से गोपियां आपस में बातें कर रहे हैं। हम्म, नेक्स्ट नौ नंबर श्लोक, नौ नंबर श्लोक देखो। गोप्यः किमाचरदयं कुशलं स्म वेणुर् दामोदराधर सुधापि गोपिकाणां भुङ्क्ते स्वयं यदवशिष्टरसं हृदि हृष्य त्वचि हृष्य त्वचोश्रु मुमुचुस्तररो स्तररवो यथार्याः। ये वाला जो श्लोक है, ये गोपियां बड़े ईर्ष्या से बोल रहे हैं। गोपियां कृष्ण के प्रति का जो प्रेम है वो इतना प्रगाढ़ है, वे कृष्ण को अपना ही संपत्ति मानते हैं, वे किसी और के साथ सैर करने के लिए वो तैयार नहीं है। कृष्ण को किसी के साथ सैर करने के लिए वो तैयार नहीं है। तो यहां क्या हो रहा है, वे देख रहे हैं, उसमें से एक गोपी बड़ा चिढ़ जाती है। एक गोपी बड़ा चिढ़ चिढ़ के वो कहती है, अरे सखी यार, मुझे ना ये बांसुरी को देख के बड़ा गुस्सा आता है, बड़ा गुस्सा आता है, इसको देख के तो मुझे बहुत ईर्ष्या होती है। हाँ? ना क्यों बांसुरी को देख के क्यों ईर्ष्या होती है? ना जो हमारी प्रॉपर्टी है और ये हड़प के बैठा हुआ है, ना हमारी प्रॉपर्टी क्या है, ना कृष्ण के जो अधर हैं, कृष्ण के जो होंठ हैं, वो तो हमारा प्रॉपर्टी है, हमें मिलना चाहिए। हम गोपियां हैं और कृष्ण गोप हैं, उनके गांव के हैं, साथ में रहते हैं, तो वो तो हमारे हैं ना, और वो हम उनसे प्रेम करते हैं, तो कृष्ण के जो अधर हैं, कृष्ण के जो होंठ हैं, वो तो हमारे हुए, हमारी संपत्ति हुआ, और ये उसको हड़प कर बैठा हुआ है वंशी। दूसरी गोपी कहती है, सोचना कितना क्या पुण्य किया होगा उसने, कौन सा पुण्य किया होगा। एक गोपी कहती है, छोड़ना सकती, क्या पुण्य किया है, कोई पुण्य किया होता तो ये बांस के रूप में जन्म थोड़े लेता है, ये तो बांस है, एक वृक्ष है, इतना भी कौन सा पुण्य कर लिया है। और एक कहती है, देखो ना, कोई पुण्य ना करके भी इसका हिम्मत तो देखो, सीधा कृष्ण के अधरों को स्पर्श कर रहा है। एक गोपी कह रही है, हाँ, एक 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 गोपी कह रही है, हाँ ये तो हाँ, शादी के बिना ही उनके अधरों को चूमने लगा है, बिना शादी का ही। हम लोग तो कृष्ण के प्रति मर रहे हैं, फिर भी हम उसको प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं। तो इस प्रकार से गोपियां, एक गोपी उस बांसुरी के प्रति ईर्ष्या करने लगी, तो आपस में ये लोग बातें करने लगे गोपी बारे में। गोप्या किमा चरदयम कुशलस्म कुशलस्म वेणुर, ना ये तो गोपियों का है, ये तो गोपियों का मतलब प्रॉपर्टी है। हाँ, कृष्ण के अधर को आस्वादन करना, अधरामृत का आस्वादन करना, मगर बांसुरी अधरामृत का आस्वादन कर रहा है। और तो और हमारे लिए कुछ बचेगा कि नहीं बचेगा वो अधरामृत पता नहीं। और इसकी ध्वनि, इस इस बांसुरी की ध्वनि को सुन के उनके परिवार वर्ग कितना खुश होते हैं, देखो तो सही। मुझे ना उनके परिवार वर्गों को वर्गों पे भी बड़ा ईर्ष्या होती है। ना परिवार वर्ग कौन है, ना ये जो वृक्ष लताएं हैं ये सब उनके परिवार वर्ग है, उनके वंशज है। तो इतने खुश होके सब फूल फल जो है ना चारों तरफ जो है ना बिखर रहे हैं, प्रफुल्लित लग रहे हैं। अब सोचो किस प्रकार से नो कह रहे हैं यथा आर्या मुमुचुस्तरोव यथा आर्या। आर्या शब्द का अर्थ होता है भगवान का भक्त। मान लीजिए किसी परिवार में कोई एक बच्चा, कोई एक व्यक्ति भगवान कृष्ण का भक्त बन जाता है, तो जिस प्रकार से उनके पूरे के पूरे खानदान खुश हो जाते हैं, प्रफुल्लित हो जाते हैं कि चलो कोई तो सही हमारे परिवार में से भक्त बना करके, उसी प्रकार से जब भी बांसुरी कृष्ण की सेवा में लग गया, कृष्ण उसके अधरामृत का आस्वादन करने लगा और बांसुरी की ध्वनि को सुन के सारे वृक्ष लताएं जो उनके वंशज हैं वो सब खुश हो गए।
अरे उतना ही नहीं सखी, उसकी जो माँ है ना वो भी कितना खुश है तो देखो ना, उसकी माँ कौन है भाई? बांस की, बांसुरी की माँ कौन है? ना नदी, क्योंकि बांस जो है नदी के किनारे है और नदी, ये बांस को बढ़ने के लिए पानी कौन दिया है? नदी दिया है। तो नदी उसकी माँ हुई, तो नदी भी बड़ा प्रसन्न है ना। नदी प्रसन्न करके कैसा ना, वो नदी प्रसन्न होके वो इतना प्रफुल्लित हो गया है, पुलकित हो गया। पुलकित शब्द समझते हैं? पुलकित मतलब पूरे शरीर के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, पुलकित मतलब। तो नदी पुलकित हो गया है, कैसे पता लगा ना? देखना इसमें जितने भी कमल के फूल सब खिले हुए हैं। नॉर्मली कमल के फूल रात को सिकुड़ जाते हैं और दिन के समय पर जब सूर्य उगते हैं तो खिल जाते हैं एकदम से। तो ऐसे लग रहा है कि रो, जो रोम है, हाँ, वो शरीर के रोम जो ना टांकुरित होता है ना, हाँ, उसको क्या, क्या बोलते हैं उसको, हाँ, तो वो पुलकित होने से सारे, हाँ, जो शरीर के जो हाँ, केस है, हाँ, रोम है वो, तो इस प्रकार से पुलकित हुआ है नदी जो उसकी माँ है। गोपियों का मतलब विचार देखिए, गोपियों का मतलब कृष्ण के प्रति का प्रेम देखिए, वे आपस में बातें कर रहे हैं। कृष्ण यहाँ है नहीं, कृष्ण तो उधर उधर जंगल में है। ये कृष्ण की बांसुरी की ध्वनि को सुन के आपस में बातें कर रहे हैं इस प्रकार से। हाँ, गोप्या किमाच किमाचरदयम कुशलस्म वेणुर दामोदर अधर सुधामपि गोपिकाणाम। ये गोपिकाणाम गोपियों का है ये कृष्ण का अधर सुधा, सुधा मतलब अमृत, गोप कृष्ण के अधर अमृत का आस्वादन करना ये गोपियों का संपत्ति है। मगर कौन लेकर बैठा हुआ है? बंसी लेकर बैठा हुआ है, बांसुरी लेकर बैठा हुआ है, मुरली लेकर बैठा हुआ है। इसका हिम्मत तो देखो, हम्म, ये तो जरासल जरासर क्या है, ये चोरी है। हा? हमारे संपत्ति को इसने चोरी करके रखा है। इस प्रकार से गोपियां अपने भाव को यहाँ पर व्यक्त कर रहे हैं। वृंदावनम सखी भुवो वितनोति कीर्तिम यद्देवकी सुत पदाम भुज यद्देवकी सुत पदाम्बुज जल पदाम्बुज लब्ध लक्ष्मी गोविंद वेणु मनुमत्त मयूर नृत्यम प्रेक्षादृशान प्रेक्षादृशान बबरतान यसम समस्त सत्वम। वृंदावनम सखि भुव वितनोति कीर्तिम यद्देवकी सुत पदाम्बुज लब्ध लक्ष्मी गोविंद वेणु मनुमुत्त मयूर नृत्यम प्रेक्षादृशान बबरतान समस्त सत्वम। अभी ये दस नंबर श्लोक में गोपियां वृंदावन की ग्लोरी कर रहे हैं। वृंदावन का ग्लोरी, वृंदावन का ग्लोरी ग्लोरी किस प्रकार से कर रहे हैं ना, वो कह रहे हैं कि देवकी के पुत्र भगवान कृष्ण ने कृष्ण के चरण कमलों का कोष को पाकर वृंदावन पृथ्वी की कीर्ति के फैला रही है। जब मोर गोविंद की वंशी को सुनते हैं और वे मस्त होकर नाचने लगते हैं, और जब अन्य प्राणी उन्हें पर्वत की चोटी और इस तरह से नाचने देखते हैं तो वो सभी स्तब्ध हो जाते हैं। वृंदावनम सखी भुवो वितनोति कीर्ति। अरे सखी, एक सखी कह रही है, अरे सखी वृंदावन जो है वो क्या कर रहा है, वितनोति कीर्तिम, कीर्तिम मतलब अपना ग्लोरी, वितनोति मतलब विशेष रूपेण अपनोति ना विस्तार कर रहा है, विशेष रूप से विस्तार कर रहा है। वृंदावन अपना ग्लोरी को, अपना आ, महिमा को विस्तारित कर रहा है। कैसे विस्तारित कर रहा है वृंदावन अपना महिमा को कैसे विस्तारित कर रहा है, क्यों विस्तारित कर रहा है? वृंदावन इतना महिमा मंडित क्यों हो गया है? सभी संसार में वृंदावन की महिमा हाँ इतना क्यों होने लगा है? ना यद देवकी सुत पदाम्बुज लब्ध लक्ष्मी, यद देवकी सुत, देवकी के लड़के के चरण कमलों का चिन्ह क्योंकि वृंदावन में पड़ा है, इसलिए वृंदावन जो है वो महिमा मंडित हो गया है। समझ में आ रहा है? वृंदावनम सखी, अरे सखी वृंदावन भुवो वितनोति कीर्ति, पूरे पृथ्वी में, भुवो मतलब पूरे पृथ्वी में, वितनोति कीर्ति अपने महिमा का ग्लोरी, अपना महिमा का गुणगान कर हो रहा है, प्रसारित कर रहा है। कैसे, क्यों? ना यद देवकी सुतम पदाम्बुज लक्ष्म्य ना, क्योंकि यशोदा के लड़के के हाँ, जो चरण कमल है वो यहाँ पर पड़ा हुआ है। किसके किसके चरण कमल, किसके चरण कमल? यशोदा के लड़के के चरण कमल। ना बोलेंगे कि प्रभु जी यहाँ पर तो देवकी सुत पदाम्बुज लब लब्ध लक्ष्मिया लिखा है ना, असलियत में देवकी देवकी जो है वो यशोदा का नाम है। यशोदा का एक नाम है देवकी। यहाँ पर जो देवकी शब्द है वो वसुदेव जी की पत्नी देवकी के लिए नहीं है। यहाँ पर जो देवकी का शब्द प्रयोग किया है सुखदेव गोस्वामी ने, वो नंद महाराज जी की पत्नी यशोदा के बारे में। बोले कि प्रभु जी ये तो नया बात आप बता रहे हो, देवकी मतलब आज तक तो हम यही सुने हैं कि ये तो वसुदेव जी की पत्नी अलग नहीं, देवकी नंद महाराज की पत्नी यशोदा का नाम देवकी है। आप प्रभुपाद जी के तात्पर्य में देखिए, प्रभुपाद जी के शिष्यों ने जो तात्पर्य लिखा है वहां पर देखिए, वहां पर एक श्लोक दिया हुआ रहेगा।
द्वे नामानि नंद भार्याया यशोदा देवकीति देवकीति च। मिला श्लोक मिला तात्पर्य में? देखा किताब लेके बैठे कि नहीं? हम्म? देखो वहां पे श्लोक है। हम्म? क्या है श्लोक ना? द्वे नामानि मतलब दो नाम है, नंद भार्याया नंद की पत्नी का, यशोदा देवकी च, यशोदा और देवकी। अतः सख्यम अभूतस्य, इसलिए उनका फ्रेंडशिप हुआ। देवक्या सौरी जायया, देवकी जो सूरसेन की आ, इनकी वसुदेव जी की सौरी, आ, सौ, सौरी मतलब सूरसेन के बेटा, सूरसेन के बेटा कौन है? वसुदेव जी। जाया मतलब पत्नी ना, सूरसेन की बेटा वसुदेव जी की पत्नी देवकी के साथ इसका फ्रेंडशिप इसलिए हुआ कि इसका भी नाम देवकी था। किसका? नंद महाराज की पत्नी का नाम। समझ में आया है मनुसुत जी? देवकी, यशोदा महारानी का एक नाम देवकी है। यहां पर विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर एक श्लोक को उद्धरण करके कह रहे हैं, वो श्लोक बृहत विष्णु पुराण का है। वो कह रहे हैं कि द्वे नामानि नंद भार्या, नंद भार्या की, भार्या मतलब पत्नी, नंद के पत्नी के दो नाम है। क्या क्या है ना? यशोदा देवकी च, यशोदा और देवकी। अतः सख्यम अभूतस्य, इसलिए उन दोनों में दोस्ती हुआ। किन दोनों में? ना देवक्या सौरी जायया, देवकी जो वसुदेव जी की पत्नी है। ये दोनों स्त्रियों में दोस्ती यारी तो उनके दोनों पतियों के फ्रेंडशिप है करके सोचे थे, तो दोनों पति लोग तो फ्रेंड्स थे ही, साथ साथ में दोनों पत्नियां भी फ्रेंड्स थे। और दोनों पत्नियां फ्रेंड्स क्यों थे? इसका नाम भी देवकी और उसका भी, उनका भी नाम देवकी, दोनों के नाम देवकी था। ये है गौड़ीय वैष्णव भाव। ये केवल भाव नहीं है भक्तों, ऐसा नहीं कि गौड़ीय वैष्णव अपना भाव ऐसे ही मतलब भावुकता से व्यक्त कर रहे हैं, नहीं। विश्वनाथ चक्रवर्ती आचार्य एक रसिक आचार्य है, मगर वह भावों को भी प्रमाण के साथ व्यक्त कर रहे हैं ना। देखिए यहाँ पर उन्होंने विष्णु पुराण में से एक उदा एक प्रमाण को दिया कि देवकी शब्द जो है वो यशोदा के लिए, यशोदा के लिए, क्योंकि यहाँ पर वर्णन गोपियों का हो रहा है। गोपियों के साथ देवकी वसुदेव जी के लड़के का कोई लेना देना नहीं है, वो तो नंद का लड़का ही ये यहाँ ब्रज का हीरो है, तो वो कहाँ यहाँ पर आएगा? आप समझ रहे हैं ना, वो यहाँ पर नहीं आ सकते हैं, ये तो यशोदा के लड़के हैं। इसलिए इस श्लोक में जो कहा गया है, वृंदावनम सखी भुवो वितनोति कीर्तिम यद देवकी सुत पदाम्बुज लब्ध लक्ष्मीम, ना ये देवकी सुत मतलब यशोदा सुत है। गोविंद वेणु, गोविंद वेणु मनु मत्त मयूर नृत्यम। आपको पता है भक्तों, गोपियां कह रहे हैं कि कई बार क्या करते हैं, मोर आके वो कृष्ण को खींचते हैं, उसको चोंच मारेंगे ऐसा, और उनके सामने चिल्लाएंगे, चाव चाव करेंगे। क्यों मालूम है? मोर कृष्ण को बांसुरी बजाने के लिए बोलते हैं, तो बांसुरी बजाइए ना, क्यों साइलेंट खड़े हैं? वो मोर लोग घेर लेते हैं कई बार कृष्ण को, तब कृष्ण अपने बांसुरी के तान हाँ, वो लगाते हैं, वो बांसुरी बजाते हैं। जब बांसुरी बजाते हैं, सारे मोर बड़े खुश होके कृष्ण के चारों तरफ नाचते हैं, एकदम अपने पंख जो है ना वो बिखेर के, और इतने नाचते इतने नाचते उनके नृत्य को देख के कृष्ण भी नाच नाच के बांसुरी बजाते हैं, और ये दोनों के बीच में कंपटीशन चलता है। और कृष्ण बांसुरी बजाते हैं और उसी ट्यूनिंग में, उसी ध्यून में, ताल ता, उसी ताल में मोर नाचते हैं। और जब भी नृत्य हो जाता है, ये मोर बड़े खुश होके, प्रफुल्लित होके अपने मोर पंख को गिफ्ट में देते हैं कृष्ण को। Thank you Krishna, बांसुरी बजाया तुमने। और कृष्ण बड़े प्रसन्नता से उस मोर पंख को लेके अपने माथे पे लगा लेते हैं। तो मोर पंख कृष्ण क्यों लगाते हैं? क्योंकि मोरों ने बड़े प्रसन्न होकर कृष्ण को गिफ्ट दिया है और कृष्ण उस गिफ्ट को स्वीकार करते हैं। देखो भक्तों, इतने दयालु हैं, अगर कोई अपना शरीर का एक पंख भी अगर उनको गिफ्ट के रूप में देता है तो भगवान इतने दयालु हैं, उसको अपने माथे पे लेके चलते हैं हमेशा। विचार करिए कृष्ण कितने दयालु है अपने भक्तों के प्रति। तो ये मयूर नाचते हैं गोविंद की वेणु ध्वनि सुनकर, गोविंद वेणु मनु मत्त मयूर नृत्यम, मत्त मत, अभी मयूर जो ना वो नृत्य भी कैसे करते हैं, मत्त होके, एकदम से मदमस्त होके नृत्य करते हैं, सुध बुध खो देते हैं ये लोग। फिर आगे प्रेक्षाद्रिस्वान, प्रेक्षा उसको देखकर, ये मयूरों को नाचना देखकर, प्रेक्षान अद्रि, अद्रिसानु, अद्रि मतलब पर्वत है, गोवर्धन जी, हाँ, तो ये पर्वत और उनकी चोटियां, ये जब भी वो देखते हैं, अबरत अन्य समस्त सप्तम, और वो क्या करते एकदम से स्तंभीभूत हो जाते हो। क्या अद्भुत दृश्य है। अचानक अगर कोई ऐसा ब्यूटी, इस प्रकार से एक अद्भुत सुंदरता का अगर कोई व्यक्ति देखता है, जिस प्रकार से चकाचौंध होकर स्तब्ध हो जाता है, तो ये सारे पर्वत की चोटियां जो है ना स्तब्ध हो गए। अरे भाई साहब, पर्वत की चोटियां तो स्तब्ध ही रहेंगे, वो तो निर्जीव है। मगर गोपियां कह रहे हैं कि वो स्तब्ध इसलिए हो गए क्योंकि कृष्ण और मोर के डांस को देख रहे हैं वो लोग। अच्छा, केवल वो स्तब्ध नहीं हो गए, और उस पर्वत के ऊपर रहने वाले अन्य जो पशु पक्षी है वो लोग भी स्तब्ध हो गए हैं, वो सभी लोग भी स्तब्ध हो गए हैं। हम्म, कितना सुंदर व्याख्या कर रहे हैं गोपियां श्री कृष्ण की वेणु ध्वनि को, बांसुरी की ध्वनि को श्रवण करके। एक गोपी कहती है, तू सच बोल रही है गोपी, तू सच बोल रही है सखी, ये जो कृष्ण कृष्ण की जो चरण है, चरण चिन्ह जो है, जो यहाँ पे कहा गया ना, देवकी सुत पदाम्बुज लब्ध लक्ष्मिया ना, ये श्री कृष्ण की चरण चिन्ह जो है ये वैकुंठ में भी प्राप्त नहीं हो सकते। वैकुंठ के निवासियों के लिए भी ये दुर्लभ है, ये ब्रह्मा के लिए भी दुर्लभ है, ये विष्णु के लिए भी दुर्लभ है, ब्रह्मा विष्णु महेश तक के लिए भी दुर्लभ है इस कृष्ण के, हाँ, ये यशोदा नंदन के जो चरण चिन्ह वृंदावन में गिरे हुए हैं। इसलिए वृंदावन इतना महिमा मंडित है, तो जहां ब्रह्मा विष्णु महेश तक जो है उस वृंदावन के रज को स्पर्श करने के लिए, हाँ, उनको अपने शरीर में लगाने के लिए वो, वो क्या करते हैं, हमेशा लालायित रहते हैं। इस प्रकार से गोपियां कह रहे हैं। और इस दृश्य को केवल मोर ही नहीं, सारे हिरन, अन्य पशु पक्षियां, ये सभी लोग भी देख के स्तब्धीभूत हो गए। हम लोग यहीं पर आज विराम देते हैं दस नंबर श्लोक तक, बाकी और नौ श्लोक हैं, उन्नीस श्लोक है इसमें टोटल, नौ श्लोक कल चर्चा करेंगे, है ना। सवा आठ बज गया। आप इसको एक बार पढ़ सकते हैं, हाँ, बहुत अच्छा है, इसको आप श्लोक सहित इसके अर्थ और उसको पढ़ सकते हैं। एक एक एप्लीकेशन है बीबीटी के द्वारा, मैं क्लास को यहीं पर विराम देता हूं। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, निताई गौर प्रेमानंद हरि हरि बोल।